नमस्कार, आज तारीख है तीन नवंबर दो हज़ार बाईस और आप सुन रहे हैं IndiaTV पॉडकास्ट पर मॉर्निंग बुलेटिन। आइए जानते हैं देश दुनिया की पांच बड़ी खबरें। आज यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, हरियाणा, ओडिशा और तेलंगाना की सात विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होगा। छह नवंबर को इन सभी सीटों के वोटों की गिनती की जाएगी। जिन सात सीटों पर उपचुनाव हो रहा है उनमें दो दो सीटों पर भाजपा और कांग्रेस का कब्जा था, वहीं तीन सीटों पर बी जे डी, शिवसेना और आर जे डी थे। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू आज मिजोरम जाएंगी। मिजोरम में मुर्मू एजुकेशन से रिलेटेड प्रोजेक्ट्स का उद्घाटन करेंगी। साथ ही इजोल में मुर्मू मिजोरम विश्वविद्यालय के सत्रहवें दीक्षांत समारोह में शामिल भी होंगी। राष्ट्रपति दो नवंबर से नॉर्थ ईस्ट के दौरे पर हैं। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने चीन यात्रा के दूसरे दिन राष्ट्रपति शी जिनपिंग से मुलाकात की। इस दौरान शी जिनपिंग ने पाकिस्तान में रहने वाले अपने नागरिकों की सुरक्षा को लेकर चिंता जाहिर की है। बीजिंग के Great Hall of the People में प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ से मुलाकात के दौरान जिनपिंग ने कहा कि मैं पाकिस्तान में China Pakistan economic corridor C P E C की परियोजनाओं पर काम कर रहे चीनी नागरिकों की सुरक्षा को लेकर बेहद चिंता में हूं और उम्मीद करता हूं कि पाकिस्तान चीनी लोगों को सुरक्षित माहौल देगा। सरकार ने कच्चे तेल की बढ़ती कीमतों के बीच इस साल जुलाई से पेट्रोल, डीजल और ए टी एफ के निर्यात पर विंडफॉल टैक्स लगाया था। भारत अमेरिका और यूरोप के साथ साथ कई बड़े देशों को पेट्रोल और डीजल एक्सपोर्ट करता है। सरकार ने डीजल पर टैक्स बढ़ा दिया है, लेकिन आप लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सरकार ने ये वृद्धि देश से एक्सपोर्ट किए जाने वाले डीजल के दाम में ही की है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में कल एक रोमांचक मुकाबले में टीम इंडिया ने बांग्लादेश को पांच रन से हरा दिया। इसके साथ ही टीम इंडिया सेमीफाइनल में अपनी जगह लगभग तय कर चुकी है। भारत अपना अगला मुकाबला जिम्बाब्वे के सामने छह नवंबर को खेलेगा। वहीं वर्ल्ड कप में आज की बात की जाए तो पाकिस्तान की टीम साउथ अफ्रीका के सामने अपनी दावेदारी पेश करेगी। आपको बता दें कि पाकिस्तान पहले ही वर्ल्ड कप से लगभग बाहर हो चुकी है। वहीं साउथ अफ्रीका ग्रुप बी में पहले पायदान पर बनी हुई थी और भारत के जीतने के बाद वो दूसरे पायदान पर खिसक चुकी है। ये थी आज की देश दुनिया की पांच बड़ी खबरें। ऐसी ही बड़ी खबरों के लिए सुनते रहिए IndiaTV पॉडकास्ट पर मॉर्निंग बुलेटिन। धन्यवाद।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India T V news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।